दोस्तों अगर आप लोगों की Beard growth नहीं होती है फ्रॉम जीरो जीरो से आप लोग बियर्ड जर्नी स्टार्ट करते हो, ठीक है। जैसे एक दो महीने बीतते हैं आपके बियर्ड तो भाई आ जाता है, लेकिन मेहनत, हाँ मैं मानता हूँ मेहनत लगता है, डेली टाइम देना पड़ता है। जब तुम्हारे बियर्ड थोड़े बड़े हो जाते हैं, मतलब यार पूरी डेंसिटी आ जाती है, तो भाई आप लोग समझ नहीं पाते हो अब मुझे क्या यूज करना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में आज पूरा कंप्लीट तरीके से बताऊँगा। यदि तुम्हें दो तीन महीने में बियर्ड आ जाते हैं, तुम्हारे बियर्ड पतले रह जाते हैं, तो भाई उस कंडीशन में तुम्हें क्या करना चाहिए, क्या सिर्फ हमें Minoxidil ही यूज करना चाहिए, क्या dermaroller Minoxidil यूज करना चाहिए, आखिर में क्या करें ताकि हमारे बियर्ड में कुछ और ही ज़्यादा रिजल्ट दिखाई दे, जैसे कि घनापन, मोटापन, ठीक है, कालापन। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा वीडियो में, बट वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए मैं आपको रिजल्ट दिखाने के बाद बताऊँगा कैसे आप अपने बियर्ड को कुछ ही दिनों में प्रमोट कर सकते हो। प्रमोट का मतलब total all beards problem solve, okay. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बहुत से लोग समझ नहीं पाते हैं भाई मेरी बियर्ड तो आ गई, लेकिन मैं अब क्या यूज करूं ताकि मेरी बियर्ड और अच्छे से ग्रो हो जाए। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग इस बंदे को देख रहे हो, इनकी बियर्ड मतलब बिल्कुल है नहीं। जो लोग नए होते हैं भाई बिल्कुल घबरा जाते हैं, भाई पता नहीं मेरी बियर्ड आएगी कि नहीं आएगी। बस आप रिजल्ट देखते जाइए, आप खुद ऑटोमेटिक मोटिवेट हो जाएंगे, ठीक है। तो भाई ये देखो इनकी पहले की ये रिजल्ट है जो कि बियर्ड बिल्कुल नहीं है, ओके। अब इस साइड में देखिए मैं इनका दूसरा भी वीडियो बनाया हूँ, बट ये दूसरा अपडेट है, इसके पहले एक वीडियो बनाया था, लिंक दे दूंगा वीडियो में, आप लोग देख लेना। उस वाले वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। बट भाई का कमेंट मेरे को मिला, भाई मेरी तो बियर्ड आएगी, क्या मैं कुछ और यूज कर सकता हूँ, ठीक है। तो उसी के ऊपर पूरा वीडियो है दोस्तों। तो चलिए थोड़ा मैं इधर जूम करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ, ओके। भाई अगर आप नए हो ना तो वीडियो को ज़रूर कंप्लीट एंड तक देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब यहाँ पर देखो भाई इनको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो चुका है। देखो भाई जो कुछ मैं बताता हूँ आप लोगों की नज़रों के सामने वीडियो लाइव दिखाता हूँ, ओके। तो थोड़ा मैं दूसरा रिजल्ट दिखाता हूँ। यहाँ पर देख लो भाई दोनों साइड में देखो डेंसिटी कुछ ज़्यादा ही दिखाई दे रहे हैं पतले पतले बियर्ड का। अभी इसके आगे आपको तमाशा देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर देख लो भाई कुछ कुछ आपके बियर्ड ऑलरेडी नेचुरल रहते हैं, मोटे हो जाते हैं, तो बहुत से लोग बोलते हैं भाई क्या वो बियर्ड रहेगा या निकल जाएगा, गिर जाएगा। मैं आपको बता दूं, देखो मेरे दोस्त ऐसा कुछ नहीं है, किसी किसी के बियर्ड के बाल झड़ते हैं जर्नी में, खासतौर पे जर्नी में बंदा घबरा जाता है बिल्कुल यार, मतलब कमेंट पे कमेंट आने लग लग जाते हैं। तो यार ये नॉर्मल है, ठीक है। जो देखो भाई जो मोटे बाल होते हैं कभी कभी उन्हें ब्लड सर्कुलेशन नहीं मिलता है, ठीक है, उसकी वजह से गिर जाते हैं, न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है, उसके जगह पर नए बाल आ जाते हैं। तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब थोड़ा गर्दन के नीचे देख लो भाई, गर्दन के नीचे तो भाई बहुत कम है, बट चिन पर अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर फॉलिकल्स हैं, ठीक है। टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, फॉलिकल्स ऑलरेडी हैं, जो कि फॉलिकल्स ये नेचुरल हैं। और थोड़ा मैं दिखाता हूँ आपको एक मिनट। यहाँ पर देखो भाई ने मार्स का प्रोडक्ट यूज़ किया है, जो कि तीन पैक ऑलरेडी पहले ही मंगा लिए हैं। आप लोग कहते हो ना भाई मेरे को ओल्ड वाला चाहिए, तो भाई लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, ओल्ड वाला भी मिल जाएगा, न्यू वाला भी मिल जाएगा। और मतलब यार देखो फुल किट आप लोगों को मिल जाएगा, Discount Code दिया हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जिनको चाहिए भाई वो मंगा सकता है। थोड़ा इधर देखिए भाई, अब यहाँ पर देखो डेंसिटी बढ़ती ही जा रही है भाई, ठीक। और एक मिनट मैं फाइनल रिजल्ट दिखाता हूँ, यहाँ पर देख लो, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो ज़मीन आसमान का अंतर है। जी हाँ दोस्त, बिल्कुल ज़मीन आसमान का अंतर है। यहाँ पर देख लो दोस्त, ये कितने महीने का रिजल्ट है आप लोगों को व्हाट्सअप पर बताऊंगा, ज़रूर बताऊंगा, ओके। और प्रोडक्ट वगैरह और भी बहुत कुछ दिखाऊंगा, ओके। तो यहाँ पर देख लो ये देखो भाई रिजल्ट तो यार देखो रिजल्ट में कोई कमी नहीं है, बट बियर्ड जो है पतले हैं, ठीक है। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं भाई मेरी बियर्ड तो आ गई, क्या मैं एक्स्ट्रा प्रोडक्ट यूज कर सकता हूँ, क्या मैं अपने बियर्ड को मतलब क्लीन कर सकता हूँ। तो भाई बहुत से लोग गलतियाँ करते हैं, बहुत गलतियाँ करते हैं जिनकी वजह से उनकी बियर्ड ग्रो नहीं होती है। किसी किसी के बियर्ड ग्रो होती है तो दोस्त बहुत टाइम लग जाता है, ठीक है। वैसे में वो बंदे को जो है कि जर्नी छोड़ना पड़ता है, मतलब यार वो खुद अपने आप जर्नी फेल कर लेता है। क्यों? क्योंकि बंदे को जानकारी नहीं है भाई जर्नी कितने सेफ्टी से चलाना होता है, ठीक है। इसलिए मैं बोलता हूँ आप लोग वीडियो एंड तक देखना। अगर सच में बोल रहा हूँ दोस्त, अगर बियर्ड के लिए तरस हो ना तो तरसने को नहीं मिलेगा तुम्हें, ओके। बहुत से लोग गर्ल इंप्रेस करने के लिए अपने बियर्ड को ग्रो करते हैं। सच में बोल रहा हूँ तो 100% में 80% लड़के हैं जो कि अपने बियर्ड जानबूझकर बढ़ाना चाहते हैं ताकि उनसे गर्ल्स इंप्रेस हो जाएं। और मैं एक चीज़ आपको बता दूं, देखो यार बियर्ड का ट्रेंड चल रहा है इस समय, सबको बियर्ड चाहिए, ओके, सबको चाहिए, किसको नहीं चाहिए, सबको चाहिए बियर्ड। और बियर्ड वाले लड़के तो पता है भाई जिनकी फुल बियर्ड आती है, लड़कियां ऑटोमेटिक जो है कि अट्रैक्ट हो जाती हैं, ओके। अगर ये बात आपको सच लग रहा है ना तो कमेंट में ज़रूर लिखना, ठीक, कुछ ना कुछ ज़रूर कमेंट में लिखना। यहाँ पर देख लीजिए पूरा मैं आपको रिजल्ट दिखा दिया हूँ। थोड़ा यार मतलब बियर्ड का ट्रांसफॉर्मेशन देखो यार, पहले बियर्ड कैसा था अब बियर्ड कैसा हो गया है, मतलब कितना अंतर है। चलिए मैं आपको पूरा टोटल रिजल्ट दिखा दिया। ये देखो भाई ये पहले का रिजल्ट, बट फोटोज़ इमेज वगैरह इधर के उधर हो गए ना, तो ये मत सोचना कि भाई अब बियर्ड का रिजल्ट कम होते जा रहा है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देख लो, ठीक है। ये टोटल भाई की रिजल्ट है जो कि आगे पीछे इमेज मेरे को दिखाया था, तो वही चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो भाई चलो मैं अब आपको व्हाट्सअप पर लेकर चलता हूँ, भाई ने क्या प्रोडक्ट यूज़ किया, क्या एक्स्ट्रा प्रोडक्ट यूज़ किया, भाई के आंसर क्वेश्चन क्या है, आखिर में इनको कितने दिन का रिजल्ट मिला, क्या कहना चाहते हैं। फिर उसके बाद मैं तुम्हें बताता हूँ अगर आपके बियर्ड आ जाते हैं तो तुम्हें क्या प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए, ओके। बहुत ही सही जानकारी दूंगा दोस्तों, ओके। तो चलिए दोस्तों मैं व्हाट्सअप ओपन कर लिया हूँ, चलिए थोड़ा तस्वीर वगैरह मैच कराते हैं। तो भाई यहाँ पर देख लो सेम वही तस्वीर है, एक मिनट स्लाइड करके दिखाता हूँ, स्लाइड करके दिखाने में मज़ा आता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए सेम वही तस्वीर है, यहाँ पर कोई दूसरा बंदा नहीं है। तो भाई आप लोग यहाँ पर देख लो, मैं बहुत फास्ट स्लाइड कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर देख लो, चलो भाई का क्वेश्चन आंसर देखते हैं, इनको क्या प्रॉब्लम हुआ, जर्नी में कितना टाइम लगा, ये कितने दिन का रिजल्ट है। यहाँ पर देख लो, dermaroller कैसे यूज करूँ भाई। देखो यार dermaroller कैसे यूज करना है, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हूँ, देख लो। एक ही कमेंट यार आप लोग बार बार मत करो, यूट्यूब क्या कर रहा है आप लोगों के कमेंट को स्पैम में डाल दे रहा है यदि कोई बंदा ज़्यादा कमेंट कर रहा है, ठीक है। हेलो ब्रो मुझे रिजल्ट मिल गया। अब यहाँ पर देख लो भाई को कितना खुशी हो रहा है, मतलब ये बोल रहे हैं भाई मेरे को रिजल्ट मिल गया, अरे मेरे को रिजल्ट दिखाई दे रहा है, सच में Minoxidil वर्क कर रहा है। तो यार जेन्युइन टिप्स है भाई, वर्क करेगा, ठीक है। किसी भी हाल में उसे वर्क करना ही, और Minoxidil का काम है जब आपके ब्लड सर्कुलेशन होंगे तो भाई वहाँ पर कुछ ना कुछ पैदा होगा, ठीक है। यहाँ पर देख लो भाई, यहाँ पर देखो 25 दिन का रिजल्ट है। चलो देखते हैं 25 दिन का रिजल्ट कैसा दिखाई दे रहा है। थोड़ा मैं जूम करता हूँ। हाँ मतलब 25 दिन के हिसाब से तो यार रिजल्ट सही है, लेकिन भाई dermaroller बहुत दबा कर यूज कर रहा है, ठीक है, गलत मत समझना, ठीक। तो dermaroller आप लोग स्टार्टिंग में थोड़ा हौले हौले नाजुक हाथों से चलाना है, ज़्यादा चौड़ में नहीं आना है भाई। मैं तो एक महीने में के जी एफ बन जाऊँगा, नहीं बन पाओगे दोस्त। यहाँ पर देख लो 25 दिन का ये रिजल्ट था। थोड़ा नीचे चलते हैं, ये देखो भाई मार्स का प्रोडक्ट इन्होंने यूज कर रहा है, मतलब अभी ये Biotin नहीं यूज कर रहे, सिर्फ dermaroller और एक्स्ट्रा Minoxidil मंगा कर रख लिया। भाई बहुत चतुर है ताकि गैप ना हो, ठीक है। बहुत से लोग मंगा के रख ले, रख लेते हैं एक्स्ट्रा, मतलब यार गैप हो जाता है ना, डिलीवर आने में कम से कम पाँच से छः दिन लग जाता है प्रोडक्ट रिसीव होने में। तो भाई थोड़ा दिमाग लगाओ, ठीक। और एक मिनट, हाँ थोड़ा ऊपर चलते हैं, किधर गया, हाँ इधर है। और good, you have got baby hair, nice. और नीचे दिखाते हैं आपको एक मंथ दस दिन का रिज़ल्ट है। चलो थोड़ा जूम करते हैं। देखो भाई एक महीने दस दिन का ये रिज़ल्ट है, मतलब यार एक महीने के हिसाब से ठीक ठाक है, एक महीना पंद्रह दिन मान लो ठीक ही है। किसी किसी का एक महीने में इससे ज़्यादा ग्रो हो जाता है, ठीक है। तो नौ दस का अंतर सबको होता है, सबकी बॉडी अलग अलग रिस्पॉन्स करती है, तो सबको अलग अलग तरीके से रिजल्ट मिलता है। किसी को दो महीने में बिल्कुल ऐसे रिजल्ट नहीं मिलता है, कहने का मतलब कोई कोई बंदा दो महीने तक यूज करता है ना, उसको तो यार ये भी नहीं दिखाई देता है, ठीक है। लेकिन लास्ट में जैसे मतलब टाइम लगता है दिखाई देने लग जाता है। जर्नी में सिर्फ आपको पेशेंस रखना है, सब्र रखना है। एक महीना दस दिन का रिजल्ट है, कैसा है भाई रिजल्ट? ठीक है भाई। ब्रो मेरा बियर्ड मोटा नहीं हो रहा है, क्या करूं? तो भाई अभी तो तुम्हारा डेढ़ महीना हुआ है, डेढ़ महीने में तो यार कैसे तुम्हारे बियर्ड मोटे होंगे। मैं तुम्हें बता दूं मेरे दोस्त, पहले तुम अपने बियर्ड पूरे तरीके से निकाल लो। जी हाँ दोस्त, बिल्कुल यही सही सही तरीका है जो मैं बोल रहा हूँ। जिनको अपने दाढ़ी मोटा करना है पहले दोस्त तुम खूब ज़्यादा अपने बेबी हेयर्स को एक्टिवेट कर लो। जैसे कि यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर मतलब डेंसिटी ठीक ठाक है, लेकिन जैसे जैसे बियर्ड मोटे होते जाएंगे ना वैसे इसमें डेंसिटी आपको दिखाई देने लग जाएगी। बहुत से लोगों के बेबी हेयर्स नहीं आते हैं, बंदा बोलता है भाई मेरे को बियर्ड मोटा करना है, तो भाई टाइम लगता है, बस तुम्हें कंटिन्यू यूज करना चाहिए अपनी जर्नी में। Minoxidil वगैरह जितने हैं आपको यूज करना चाहिए, डेली गैप बिल्कुल नहीं। Thank you for contact contacting We know hair, ये मेरा ऑफिशियल चैट है, ठीक है। और तो भाई मैं आपको रिजल्ट दिखा दिया हूँ, दो मंथ बीस दिन हो गया। ब्रो बोलो क्या करना, Biotin लूँ क्या? तो मैं आपको बोला हूँ ना कि अगर आपके बियर्ड आ जाते हैं एक दो महीना तीन महीना, अगर उस कंडीशन में आपके बियर्ड पतले रह जाते हैं, उन्हें मोटा स्ट्रॉन्ग करने के लिए आखिर में क्या आपको यूज करना चाहिए, चलिए मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ओके, सुनिएगा, देखिएगा और सुनिएगा भी, ठीक। तो देखो भाई पहले तो तुम्हें क्या करना है, अगर तुम्हारी बियर्ड नहीं है, बिल्कुल नहीं है, जैसे कि इस भाई को देखो पहले बियर्ड नहीं थी लेकिन अब बियर्ड आ चुकी है, ठीक है, यहाँ पर देख लो। तो सबसे पहले तो तुम्हें अपने बियर्ड स्किन चेक करना है, क्या मेरे बेबी हेयर्स है। मैं उन लोगों को लिए बता रहा हूँ जिनके बियर्ड बिल्कुल नहीं है, ठीक। सबसे पहले तुम्हें अपने बियर्ड स्किन चेक करना है, अगर बेबी हेयर्स है तो भाई तुम्हें टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मानता हूँ तुम इस कंडीशन में Minoxidil वगैरह अप्लाई किए, बियर्ड तुम्हारी आ गई एक दो महीने में बिल्कुल ऐसे ही, या इससे कम आई है या तो इससे ज़्यादा आया है, तुम चाहते हो थोड़ा डेंसिटी बढ़ जाए, ठीक है। तो मैं तुम्हें बताऊँ क्या यूज़ करना है। सबसे पहले तो भाई तुम अपने बियर्ड को एक बार ट्रिम करा लो, सेव मत कराना ना, खतरा है, बिल्कुल खतरा है, सेव कराना नहीं है। तुम अपने बियर्ड को जीरो पॉइंट ट्रिम करा लो। बहुत से लोग ट्रिम कराते तो भाई बड़ा बड़ा रह जाता है, बहुत से लोग कट लगवाते हैं, लेकिन चलेगा, कट तो चलेगा, बट मैं आपको बता दूं, मैं हमेशा कोशिश करता हूं भाई तुम्हारा पैसा बचे, और तुम लोग हमेशा पैसा गंवाने के चक्कर में रहते हो। अगर तुम बियर्ड को ट्रिम नहीं करोगे भाई तो तुम्हारे Minoxidil वगैरह ज़्यादा खर्च खर्चीलू हो जाएगा, ठीक है, ज़्यादा खर्च हो जाएंगे। तो थोड़ा दिमाग लगाओ, पैसे बचाओ जर्नी में। और आपको क्या करना है, सबसे पहले ट्रिम कराना, फिर उसके बाद तुम्हें Biotin, अगर तुम शुरुआत से ही Biotin यूज कर रहे हो तब तो भाई ठीक है, तुम अपनी journey five to six month use करो। अगर तुम इस कंडीशन में सिर्फ dermaroller और Minoxidil यूज कर रहे हो, दो तीन महीने बाद तुम्हारे बियर्ड बिल्कुल ऐसे आ चुके हैं, तो तुम्हें Biotin ज़रूर लेना चाहिए। पहले Biotin का डब्बा देखना, साफ साफ उस पर लिखा रहता है एक्टिवेट योर बेबी हेयर्स, ठीक है, बहुत कुछ लिखा रहता है उसमें, बट मैं Biotin तो नहीं दिखा सकता, लेकिन भाई तुम खुद पढ़ लेना, ठीक है। Biotin एक्चुअली आपके हेयर्स पर बहुत ज़्यादा वर्क करता है। अगर मैं एवियन की बात करूँ तो भाई एवियन वर्क करता है, एवियन आपके स्किन में वर्क करेगा, आपके बालों में वर्क करेगा, आपके नेल्स में वर्क करेगा, लेकिन भाई एवियन जो है ना बिल्कुल कछुए की चाल चलता है, उतना उसका रिजल्ट फास्ट नहीं है। अगर तुम्हें फास्ट चाहिए तो भाई dermaroller, ये सॉरी Biotin ज़रूर यूज करना, क्योंकि आप तो ऑलरेडी Minoxidil और dermaroller यूज कर रहे हो। अगर आपको दो तीन महीने में बियर्ड आ जाते हैं तो उस कंडीशन में तुम्हें Biotin यूज करना चाहिए, ठीक है। ब्रांड नहीं चेंज करना है, कंटिन्यू जारी रहेगा आपका Minoxidil, ठीक। जब जर्नी कंप्लीट हो जाएगी वो तब उसके बाद अगर नहीं मोटे होते तो भाई तुम्हें Vitalizer स्विच कर लेना चाहिए या तो ब्रांड चेंज करना, ओके। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो भाई लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।